Dune, जिसका हिंदी में मतलब होता है रेत का टीला, चाहे वो समुद्र के पास वाला हो या फिर डेजर्ट। बट यहाँ एक ग्रह अराकिस को जहाँ रेत ही रेत है उसे एज अ Dune कहा गया है। तो Dune की कहानी को हम समझने वाले हैं शॉर्ट एंड सिंपल भाषा में, क्योंकि दूसरा पार्ट भी तो आने वाला है ना भाई। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। मूवी को एकदम स्टार्टिंग से शुरू करने से पहले इसके एलिमेंट्स को समझना बहुत जरूरी है, इसीलिए इसके स्टोरी से ज्यादा इसके कैरेक्टर्स पर थोड़ा ध्यान देते हैं। पॉल एट्रेडिस, जो इस फिल्म का सबसे मेन कैरेक्टर है। पॉल एट्रेडिस के पापा ड्यूक लेटो, जो कि एट्रेडिस घराने के हेड है और अराकिस ग्रह के लीडर। लेडी जेसिका, जो कि पॉल एट्रेडिस की मदर है एंड जो एक विच घराने से भी बिलोंग रखती है, इसीलिए लेडी जेसिका में और उसके बेटे में कुछ सुपरनैचुरल ताकत भी है, जैसे कि वो अपने आवाज के पिच को कम ज्यादा करके सामने वाले इंसान को किसी भी तरह से मैनिपुलेट कर सकते हैं। गर्नी हैलेक, जो एक स्किल्ड फाइटर है एंड एट्रेडिस वंश का एक वफादार सेवक भी, जो पॉल एट्रेडिस को लड़ाई की ट्रेनिंग भी देता है। डंकन इदाहो, जो अगेन एक स्किल्ड फाइटर है, एक सच्चा दोस्त है और एट्रेडिस सत्ता को आगे कैसे बढ़ाया जाए, उसे सिक्योर कैसे रखा जाए, इसके लिए हमेशा मिशन पर बाहर घूमते रहता है। बैरन व्लादिमीर, जो इस फिल्म का सबसे बड़ा विलन है, जो हारकोनन घराने का लीडर है, उसके साथ साथ एट्रेडिस घराने का सबसे बड़ा एनिमी भी, क्योंकि अराकिस पर पहले हारकोनन्स का राज था और बैरन व्लादिमीर अब अराकिस ग्रह पर फिर से अपना कब्जा करना चाहता है, जिसके लिए वो अराकिस पर रूल कर रहे सभी एट्रेडिस घराने वाले को मारने का प्लान बना रहा है। इसी हारकोनन घराने से बिलोंग करता है रब्बान, जो बेसिकली बैरन व्लादिमीर का नेफ्यू भी है। रब्बान एक रूथलेस कैरेक्टर है जो अपने चाचा व्लादिमीर के हर ऑर्डर को मानता है। अराकिस ग्रह पर एट्रेडिस के अलावा एक और कम्युनिटी रहती है जिनको फ्रेमेन कहा जाता है, जो रेतीले तूफान और वहां की जानलेवा गर्मी में जीना सीख चुके हैं। उनके पास एक सूट होता है जो उन्हें गर्मी और तूफान से बचाता है, और फ्रेमेन भी एट्रेडिस की तरह हारकोनन्स के दुश्मन ही है। जहां सबसे जरूरी कैरेक्टर है चानी, जो फ्रेमन वॉरियर होने के साथ साथ पॉल की लव इंटरेस्ट भी है। वही एक और कैरेक्टर है स्टिलगार, जो फ्रेमन लोगों का लीडर है। अब कहानी में ट्विस्ट है कि ये जो अराकिस है वहां रेत में पाया जाता है एक ऐसा तत्व जिसे स्पाइस कहा जाता है। फ्रेमन लोग इतना ज्यादा उस रेतीले तूफान में रहते हैं कि उसमें मिले स्पाइस की वजह से उनकी आंखों का रंग नीला हो चुका है। फ्रेमन लोगों के लिए वो स्पाइस एक जीवनदायी और डिवोशनल थिंग है, जिसके चलते अगर कोई परग्रही उनके स्पाइस को चुराने के लिए आते हैं तो वो उन पर जानलेवा हमला कर देते हैं। और इसी स्पेशल स्पाइस का यूज करके वहां के लोग बहुत अलग अलग कारनामे कर सकते हैं। लाइक इस स्पाइस को कंज्यूम करने से लोगों की मेंटल एबिलिटीज बढ़ सकती है। इवन इसको कंज्यूम करने के बाद लोग ज्यादा टाइम तक जिंदा भी रह सकते हैं। और तो और इस स्पाइस के जरिए ही वहां के लोग इंटरस्टेलर ट्रैवल कर सकते हैं, यानी किसी भी ग्रह से दूसरे ग्रह तक आसानी से और कम से कम समय में ट्रैवल कर सकते हैं। और इसी के चलते यहाँ स्पाइस को मोस्ट वैल्यूएबल सब्सटेंस माना जाता है, जिसकी वजह से यहाँ पॉलिटिकल और इकोनॉमिकल वॉर भी देखने को मिलते हैं। इस फिल्म के स्टोरी लाइन की बात करें तो बस आपको इतना समझना है कि Dune मूवी आज से ऑलमोस्ट आठ हजार साल बाद की कहानी है, जहां स्टोरी शुरू होते ही अराकिस ग्रह की एक फ्रेमेन लड़की चानी हमको बताती है कि कैसे अराकिस पर हार्कोनन्स का कब्जा था और वो लोग वहां के स्पाइस को मशीन से निकाल निकाल कर और उसे चुरा कर अमीर बनते जा रहे थे। लेकिन एक दिन वहां के एम्परर ने शाही फरमान जारी किया और उन्हें वहां से निकाल दिया और उसी शाही फरमान के चलते एट्रेडिस वंश को अराकिस को संभालने की जिम्मेदारी दी गई, जो बेसिकली कैलेडन के रहने वाले हैं, जहां जमीन है, समुंदर भी है और हरे भरे पेड़ पौधे भी। लेकिन अब उनको उस जगह जाना पड़ता है जहां रेत के अलावा दूर दूर तक कुछ भी नजर नहीं आता। और उस जगह के बारे में लोग ये भी कहते हैं कि वहां नहाने के लिए साबुन नहीं, सिर्फ रेत मिलती है। पॉल को हमेशा विजन्स आते रहते हैं, जो बेसिकली उसके मां से मिले पावर का एक छोटा सा अंश था। जैसे उसे आवाज से किसी को मैनिपुलेट करने की शक्ति मिली थी, वैसे ही शक्ति विजन वाली भी है, जहां वो बार बार कुछ फ्रेमेन लोगों को और स्पेशली चानी को देखता है। अब सभी एट्रेडिस लोग कैलेडन से अराकिस पर जाते हैं, जहां अराकिस की जनता पॉल को देखते ही उसे लिसन अल गैब बुलाते हैं, जिसका मतलब होता है मसीहा। वहां आते ही लेडी जेसिका को एक फ्रेमेन औरत एक खंजर गिफ्ट देती है और उसी वक्त पॉल पर एक मैकेनिकल कीड़े के जरिए जानलेवा हमला होता है, जिससे वो बेसिकली बच जाता है। इधर फ्रीमैन का लीडर स्टिलगार लेटो से मिलने आता है, क्योंकि लेटो चाहता है कि वो फ्रीमैन लोगों के साथ मिलकर शांति से वहां काम करे। इधर एक और कैरेक्टर है इस अराकिस पर जो जानलेवा है, रेतीला कीड़ा, आई मीन सैंड वॉर्म, जो 400 मीटर से भी लंबे हो सकते हैं एंड इनके हमले में इनसे बच पाना तकरीबन नामुमकिन है। इधर हरकोनन्स एक दूसरे लड़ाकू कबीले सरदौकार से जा मिलते हैं ताकि अराकिस में सभी एट्रेडिस पर हमला कर सके और हमला एक्चुअली शुरू हो भी जाता है, जिसमें एट्रेडिस का घरेलू डॉक्टर डॉक्टर यूए उनसे धोखा करके राजा लेटो को मारने की कोशिश करता है। बट ये भी बताता है कि ये उसने इसलिए किया क्योंकि हारकोनन्स के पास उसकी बीवी कैद है और वो उसे छुड़ाना चाहता है। इधर पॉल और उसकी मां को हारकोनन्स कैद करके ले जा रहे होते हैं, तभी पॉल अपने आवाज के जरिए सबको मैनिपुलेट करके वहां से भागने में कामयाब होते हैं और बाहर आकर मिलते हैं डंकन से। और यहाँ उन्हें पता चलता है कि जिस बड़े एम्परर ने उनको ये फरमान दिया था कि अब एट्रेडिस को अराकीस संभालना है, तो वो उस सम्राट की ये चाल थी कि वो एट्रेडिस को मरवाना चाहता है। अब जहां ये लोग छिपे हुए होते हैं वहां भी हमला होता है, जहां लड़ाई में डंकन की जान चली जाती है और पॉल और उसकी मां अगेन वहां से भाग जाते हैं, जहां ये आगे चलकर फ्रीमैन लोगों से मिलते हैं, जहां वो भी होती है चानी। लेकिन फ्रीमैन लोगों का लीडर दोनों पर विश्वास नहीं करता, जिसके लिए पॉल और फ्रीमैन में से एक मेंबर की लड़ाई करवाई जाती है, जिसमें एब्सोल्युटली पॉल जीत जाता है और मूवी खत्म। इसके आगे की कहानी आपको Dune के नेक्स्ट पार्ट में देखने को मिलेगी, जो मूवी आ रही है पंद्रह मार्च को। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।